Hello everyone, welcome back to knowledge for future study YouTube channel. मैं हूं jugal sharma और आपसे इस वीडियो में राजस्थान की रियासतों के प्राचीन उपनाम इस टॉपिक को डिस्कस करूंगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें। सबसे पहले आपको राजस्थान का मैप दिख रहा होगा, एक एक करके मैं डिस्कस करूंगा। तो ये जो जिला है सबसे ऊपर, ये जिला है गंगानगर और ये जिला है हनुमानगढ़। ठीक है, गंगानगर जिले को अगर हम इसका नाम देखें प्राचीन उप-, उपनाम, तो इसको बोला जाता है आधुनिक विकास का तीर्थ स्थल। आधुनिक विकास का तीर्थ स्थल इसको कहा जाता है। और ऐसा क्यों कहा जाता है इसको आधुनिक विकास का तीर्थ स्थल? क्योंकि यहाँ पर एक तो सूरतगढ़ थर्मल पावर प्लांट है, सूरतगढ़ थर्मल पावर प्लांट है। इसके अलावा यहीं पर गंग नहर भी है, यहीं पर इंदिरा गांधी नहर भी है। ठीक है, तो इसलिए इसको आधुनिक विकास का तीर्थ स्थल गंगानगर को कहा जाता है। यदि बात करें हम हनुमानगढ़ की, तो हनुमानगढ़ को बोला जाता है चुंघेर। चुंघेर हनुमानगढ़ का प्राचीन नाम है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। हनुमानगढ़ का प्राचीन नाम क्या हो गया? चुंघेर हो गया। ये जो जिला है, ये जिला है बीकानेर। बीकानेर जिले का यदि हम प्राचीन नाम बात करें तो बीकानेर में इसको बीकानेर को बोला जाता है सपाद लच्छ। सपाद लच्छ बीकानेर को बोला जाता है। ठीक है, सपाद लच्छ किसे बोला जाता है? सपाद लच्छ बोला जाता है बीकानेर को। ठीक है, इसके अलावा बीकानेर को और क्या बोला जाता है? बीकानेर को राजस्थान का राजकोट कहा जाता है। बीकानेर में एक जगह है लूणक रणसर, लूणक रणसर। ठीक है, इस लूणक रणसर को क्या बोला जाता है? राजस्थान का, राजस्थान का राजकोट बोला जाता है। और ऐसा क्यों बोला जाता है? क्योंकि राजकोट कहाँ पड़ता है? गुजरात में। और राजकोट में होती है मूंगफली, और मूंगफली सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? राजस्थान में, लूणक रणसर में। तो लूणक रणसर को राजस्थान का राजकोट कहा जाता है। बीकानेर को क्या कहा जाता है? सपाद लच्छ कहा जाता है। हनुमानगढ़ को चुंगेर कहा जाता है। गंगानगर को आधुनिक विकास का तीर्थ स्थल कहा जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं किसकी? जैसलमेर की। तो जैसलमेर को क्या कहा जाता है? जैसलमेर, ये जैसलमेर है, ये जोधपुर है और ये बीकानेर है। इन तीनों को यदि हम मिला दें तो इन तीनों को बोला जाता है मरु त्रिकोण। क्या बोला जाता है? मरु त्रिकोण, मरु त्रिकोण। इन तीनों को बोला जाता है जैसलमेर, बीकानेर और जोधपुर को। ठीक है, ये आपको याद रख के चलना है। अगर हम बात करें जैसलमेर में एक जगह है रूणेचा, जैसलमेर में एक जगह है रूणेचा, जहां पर रामदेव जी का मंदिर है, तो उसको रामदेवरा कहा जाता है। रामदेवरा, रूणेचा, रामदेवरा। ठीक है, अब अगले जिले पर चलते हैं। अगला जिला है हमारा, ये है जोधपुर। और जोधपुर को क्या कहा जाता है? जोधपुर को एक तो मरु त्रिकोण में ये शामिल है ही है, इसके अलावा जोधपुर को सूर्य नगरी कहा जाता है।
जोधपुर को सूर्य नगरी कहा जाता है। इसके अलावा मरुधर कहा जाता है जोधपुर को। इसके अलावा मारवाड़ कहा जाता है, मारवाड़ या फिर मरुबाड़, ठीक है, मारवाड़ या फिर मरुबाड़ जोधपुर को कहा जाता है। इसके अलावा ब्लू सिटी भी कहा जाता है जोधपुर को, नीला शहर, जैसे पिंक सिटी है जयपुर को कहते हैं, ऐसे ब्लू सिटी भी कहते हैं इसको, ठीक है। जोधपुर में एक जगह है मंडोर, जहाँ पर जोधपुर के राजाओं की कब्रगाह भी है, ठीक है, तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का मंदिर भी है। तो मंडोर का यदि प्राचीन नाम अगर आपसे पूछे कोई, तो मंडोर का प्राचीन प्राचीन नाम है मांडव्य नगर या फिर मांडव्यपुर, मांडव्यपुर इसका प्राचीन नाम है मंडोर का, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, नागौर की। तो नागौर कहाँ पर पड़ता है? ये जोधपुर हो गया, ये जैसलमेर हो गया, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारा नागौर। नागौर की हम बात करें तो नागौर को कहा जाता है जांगल प्रदेश की राजधानी, जांगल प्रदेश की राजधानी, जांगल प्रदेश की राजधानी कहा जाता है नागौर को, ठीक है। इसके अलावा नागौर को क्या कहते हैं? इसके अलावा बोला जाता है अही छत्रपुर, अही छत्रपुर भी नागौर का प्राचीन नाम है। जांगल प्रदेश की राजधानी या फिर अही छत्रपुर नागौर का प्राचीन नाम है। बीकानेर के लूणक रणसर का नाम है राजस्थान का राजकोट, ठीक है। अगर हम बात करें किसकी, बागड़ प्रदेश की, तो बागड़ प्रदेश कौन कौन से जिले आते हैं बागड़ प्रदेश में? एक तो आता है नागौर, ये सीकर है, सीकर की अर्धचंद्राकार प्यालेनुमा आकृति होती है, ये हमारा क्या है, झुंझुनू है, और ये हमारा क्या है, ये हमारा झुंझुनू है, ये हमारा चूरू है। तो इन चारों जिलों को मिलाकर क्या बोला जाता है, इन चारों जिलों को मिलाकर बोला जाता है बांगड़ प्रदेश। कंफ्यूज नहीं होना, एक बागड़ नीचे भी है, इसको बोला जाता है बागड़ प्रदेश, ठीक है। बांगड़ प्रदेश किसको बोला जाता है? नागौर, चूरू, सीकर और झुंझुनू को मिलाकर बांगड़ प्रदेश बोला जाता है। अब हम चलते हैं अगले पर। अगला आपको याद रखना है कि जो अलवर जो क्षेत्र है, अलवर, अलवर जिला कौन सा है इनमें से? ये हमारा अलवर है, ये हमारा भरतपुर है, ये हमारा धौलपुर है और ये हमारा जयपुर है। तो अलवर जो है, अलवर को क्या कहा जाता है? अलवर को बोला जाता है भरतरी की तपोभूमि। मालवा के राजा थे ये भरतरी, भरतरी की गुफा भी है यहाँ पर, पांडुपोल भरतरी। तो भरतरी की तपोभूमि, भरतरी की तपोभूमि कहा जाता है अलवर को, भरतरी की तपोभूमि अलवर को कहा जाता है। इसके अलावा अलवर को और क्या कहा जाता है? अलवर को कनिंघम ने साल्वपुर के रूप में पहचान की है। कनिंघम जो है इतिहासकार कनिंघम, इन्होंने बोला है साल्वपुर, साल्वपुर, ठीक है। इसके अलावा अलवर और भरतपुर, अलवर और भरतपुर इन दोनों को क्या बोला जाता है? इन दोनों को अर्जुनायन बोला जाता है। अर्जुनायन इन दोनों को बोला जाता है, अलवर और भरतपुर को, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अलवर और भरतपुर को अर्जुनायन बोला जाता है। यदि हम केवल और केवल भरतपुर की बात करें, ये भरतपुर जिला है, तो भरतपुर जिले को मत्स्य संघ बोला जाता है, मत्स्य संघ। इसके अलावा ये सूरसेन जनपद में आता था प्राचीन टाइम में, महाभारत के टाइम पर जो मथुरा वाला जनपद है, मथुरा जिसकी राजधानी थी, सूरसेन जनपद उसमें आता था। सूरसेन में और मत्स्य संघ में चारों जिले ही आते थे ये, अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली, ठीक है। ये चार जिले आते थे मत्स्य संघ और सूरसेन जनपद में। भरतपुर और धौलपुर में उस टाइम पर जाट रियासतें थी, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। अब हम कर बात करते हैं जो जालौर और उसके आसपास का जो एरिया है, जालौर में एक जगह पड़ती है सांचौर। जालौर आपको पता होगा बाड़मेर से नीचे, ये बाड़मेर जिला है, ये जालौर है। तो सांचौर जो जगह है उसको बोला जाता है, एक तो बोला जाता है नेहड़, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नेहड़। इसके अलावा सांचौर को सत्यपुर बोला जाता है। क्वेश्चन आ सकता है निम्न में से सत्यपुर किसका प्राचीन नाम है, तो सांचौर का। सांचौर को ही राजस्थान का पंजाब कहते हैं, सांचौर को ही राजस्थान का पंजाब कहते हैं। ये क्वेश्चन तो पूछा भी हुआ है, राजस्थान का पंजाब किसे कहते हैं, सांचौर को कहते हैं। इसके अलावा नेहड़ कहा जाता है, सत्यपुर कहा जाता है। और ये जो एरिया है जालौर, पाली और बाड़मेर वाला जो एरिया है, ये वाला जो एरिया है, इसको बोला जाता है गोड़वाड़ प्रदेश। गोड़वाड़ी बोली यहाँ पर बोली जाती है, क्वेश्चन आता है गोड़वाड़ी बोली कहाँ भाई बोली जाती है, तो।